Welcome friends, आज मैं आप सभी को ऐसा एक कंपनी के बारे में बताने जा रहा हूं जो कार विंडशील्ड मैन्युफैक्चरिंग में इंडिया में नंबर वन में है और 75% मार्केट शेयर अकेला एंजॉय करता है। और सबसे बढ़िया बात दोस्तों, इसका जो स्टॉक प्राइस है वो 52 वीक हाई से लगभग 30% नीचे ट्रेड कर रहा है। तो ये हम लोगों को अभी एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट का अपॉर्चुनिटी दे सकता है। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम आयन, आप सभी को मैं आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और इसी के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। Welcome back to the video friends. दोस्तों, मैं जो स्टॉक के बारे में अभी आपको बता रहा था उसका नाम है Asahi India Glass लिमिटेड। ये दोस्तों एक जॉइंट वेंचर है मारुति सुजुकी इंडिया और आसाही ग्लास जापान के बीच में, और इसका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इंडिया में ही है, इंडिया में ही इसका ग्लासेस बनता है। और सिर्फ मारुति ही नहीं, महिंद्रा, टाटा, हुंडई के कारों में भी इसी कंपनी का विंडशील्ड यूज होता है। और इसीलिए दोस्तों ये 70% मार्केट शेयर को आसानी से एंजॉय करता है। मतलब आप बोल सकते हैं कि ये नियरली एक मोनोपोली कंपनी है। तो दोस्तों चलिए इसका एनालिसिस शुरू करते हैं और थोड़ा सा बेसिक फंडामेंटल से एनालिसिस हम लोग शुरू करेंगे। तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं Asahi India ग्लासेस के fundamentals पेज पे, और यहाँ पे अगर मैं बुक वैल्यू को देखूँ वो 63.1 है और करंट मार्केट प्राइस 469 के आसपास जा रहा है। मतलब current market price to book value का जो रेशियो है ना वो लगभग 7x के आसपास आ रहा है। मतलब दोस्तों यहाँ पे current market price to book value का रेशियो थोड़ा सा हायर साइड पे है, क्योंकि अगर 4x या 5x के नीचे होता है वो बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन दोस्तों ये भी याद रखना जरूरी है कि ये कंपनी नियरली मोनोपोली एंजॉय करता है, तो इसका current market price to book value का रेशियो जो है वो थोड़ा हायर साइड में ही हमेशा रह सकता है। तो दोस्तों अगर मैं इस रेशियो को थोड़ा साइड में रख के देखूं तो इस स्टॉक का जो पी है वो करंट पी 37.9 है, और आप देख सकते हो इंडस्ट्री का जो एवरेज पी है वो 38.5 है। मतलब स्टॉक का जो पी है वो इंडस्ट्री एवरेज से नीचे जा रहा है। तो इंडस्ट्री के हिसाब से ये स्टॉक अभी चीप ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों अगर मैं आरओसी और आरओई देखूं तो दोनों ही 10% के आसपास है, मतलब इसमें भी कोई ज़्यादा नेगेटिव कुछ है नहीं। और देखा जाए तो company time to time dividend भी प्रोवाइड करता है अपना शेयर होल्डर को। तो दोस्तों बेसिक फंडामेंटल में हम लोगों को जो दिख रहा है यहाँ पे कोई भी नेगेटिव चीज़ नहीं दिख रहा है। ऊपर से कंपनी एक मोनोपोली टाइप कंपनी है, इसका इंडिया में कॉम्पिटिटर बहुत कम है और ज़्यादातर कार मैन्युफैक्चरर इसी का विंडशील्ड यूज़ करता है। और सबसे बढ़िया चीज़ है दोस्तों कि अगर ईवी हो या पेट्रोल डीजल कार हो, विंडशील्ड तो उसमें लगेगा ही, और इसीलिए दोस्तों इसका जो सेल्स है वो घटने का चांस बहुत बहुत कम है। अभी दोस्तों इसका बैलेंस शीट भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि हम लोग लॉन्ग टर्म में इसमें इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं।
तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होता है वो होता है कैश रिजर्व। और यहाँ पे कैश रिजर्व लास्ट तीन साल से दोस्तों यहाँ पे बढ़ता हुआ ही हम लोगों को दिख रहा है, वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ रहा है। और उसके साथ साथ बोरोइंग्स दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे घट रहा है, जो और एक पॉजिटिव पॉइंट है। मतलब यहाँ पे कैश रिजर्व और बोरोइंग्स दोनों ही हम लोगों को पॉजिटिव में दिख रहा है। फिक्स्ड एसेट में भी मैं अगर देखूं तो फिक्स्ड एसेट भी यहाँ पे बढ़ता हुआ दिख रहा है। इसका मतलब दोस्तों कंपनी अपना प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा हमेशा इसी कंपनी में फिर से इन्वेस्ट कर रहा है ताकि ये अपना बिजनेस को बढ़ा पाए। ये भी दोस्तों लॉन्ग टर्म फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो दोस्तों यहाँ पे बेसिक फंडामेंटल में हम लोगों को कोई गड़बड़ी नहीं दिख रहा है, बहुत ही अच्छा फंडामेंटल हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स fundamentals के बाद अभी मैं आपको दो न्यूज़ आर्टिकल दिखा देता हूं जिससे आपको पता चलेगा कि मैं क्यों आज इस स्टॉक के लिए एनालिसिस कर रहा हूं। पहला न्यूज़ है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो ईटी ऑटो के द्वारा यहाँ पे पब्लिश किया गया है, जो है auto retail sales up seven percent in F Y twenty two may reach pre pandemic highs by two thousand twenty four। इसका मतलब यहाँ पे जो फोरकास्ट किया जा रहा है ऑटो सेल्स के बारे में वो आने वाला टाइम में अच्छा ही है। तो ऑटो सेल्स जितना बढ़ेगा विंडशील्ड का बिक्री जो है वो उतना ही उसका बढ़ेगा, मतलब विंडशील्ड का सेल्स भी बढ़ेगा। दूसरा न्यूज़ आर्टिकल दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरा जो न्यूज़ आर्टिकल है दोस्तों वो इकोनॉमिक टाइम्स के द्वारा पब्लिश किया गया है और यहाँ पे क्लियरली लिखा है दोस्तों, आप देख सकते हो automotive sales in India to be the strongest in Asia Pacific in 2022। और ये किसने बोला है? मूडीज ने बोला है। दोस्तों आप लोगों को पता होगा मूडीज जो है वो एक वर्ल्ड लीडर रेटिंग कंपनी है, तो उसका जो एस्टिमेशन होता है वो जनरली सही ही होता है, वो लोग गलत एस्टिमेट बहुत कम देता है। तो हम लोग मूडीज के ऊपर भी अगर भरोसा करते हैं तो यहाँ पे ऑटो सेल्स का जो है बढ़ता हुआ ही हम लोगों को दिख रहा है। और जैसे मैंने आपको बोला कि चाहे ईवी हो, पेट्रोल डीजल कार हो, ऑटो सेल्स जितना बढ़ेगा Asahi India ग्लासेस का जो सेल्स है वो भी उतना बढ़ सकता है। तो लॉन्ग टर्म में इसके लिए हम लोगों का जो आउटलुक है वो फंडामेंटल और न्यूज़ के बेसिस पे पॉजिटिव ही है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग Asahi India ग्लोबल के टेक्निकल चार्ट में जाएंगे और वहां पे टेक्निकली इसको एनालिसिस करने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं Asahi India ग्लासेस के टेक्निकल चार्ट में। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अगर मेरा ड्राइंग्स कर देता हूँ, जो मेरा एनालिसिस है उसको ड्रॉ कर देता हूँ, तो आपको ये चार्ट कुछ ऐसा दिख सकता है। दोस्तों यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है दोस्तों कि Asahi India Glass ऊपर से जो फॉल कर रहा था उसमें एक डबल बॉटम पैटर्न बन चुका है। मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे ड्रॉ भी करके रखा है। और दोस्तों अगर इसका मैं करंट मार्केट प्राइस देखूं तो वो फोर सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास चल रहा है। इसको मैं अगर 52 वीक हाई से अगर मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँ तो ये लगभग 25% नीचे ड्रॉप कर चुका है। मतलब अपना 52 वीक हाई से ये 25% डिस्काउंट में अभी ट्रेड कर रहा है।
और दोस्तों इसका जैसे मैंने आपको फंडामेंटल पे दिखाया कि book value to current market price का जो रेशियो है वो सेवन एक्स है, तो इसमें अभी अभी पूरा का पूरा पैसा नहीं डालना है। अगर Asahi India ग्लासेस में हम लोगों को इन्वेस्ट करना है तो हम लोगों को एक एस I P mode में इसमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ पे जो पॉजिटिव चीज़ है वो सारा मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। देखिए पहले तो यहाँ पे एक डबल बॉटम बन चुका है, एक डब्लू पैटर्न यहाँ पे बन चुका है। दूसरा है दोस्तों मैंने यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज लगा के रखा है। प्राइस 200 मूविंग के नीचे गया था, लेकिन अभी वही सेम लेवल पे मतलब 200 मूविंग एवरेज के ऊपर ही इसने डब्लू पैटर्न बनाया है और प्राइस अभी 200 मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, मतलब बुलिश जोन पे ट्रेड कर रहा है। दूसरा चीज़ है दोस्तों, मैं अगर आरएसआई को भी फॉलो करता हूं तो आरएसआई का वैल्यू दोस्तों अभी 55 के आसपास जा रहा है और ये 50 के नीचे से ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है, मतलब बियरिश जोन से यहाँ पे एक बाइंग आया है और वो बुलिश जोन में मूव करने का कोशिश कर रहा है। तो आरएसआई भी हम लोगों को एक बुलिश इंडिकेशन यहाँ पे दे रहा है। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बोला कि हम लोगों को पूरा का पूरा पैसा एक साथ इन्वेस्ट नहीं करना है, यहाँ पे एसआईपी मोड में इन्वेस्ट करना है। तो दोस्तों अभी का अभी हम लोग चाहे कितना भी इन्वेस्ट करें, हम लोगों को पैसा बचा के रखना पड़ेगा, पूरा कैपिटल इसमें नहीं लगाना है। प्राइस जितना नीचे जाएगा उतना इसको एक्यूमुलेट करने का कोशिश करना पड़ेगा। और उसीलिए मैंने यहाँ पे तीन सपोर्ट लाइन जो है वो आइडेंटिफाई करके रखा है कि इसका जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है अगर इससे डीप करता है तो कौन कौन सा सपोर्ट लेवल पे हम लोग एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। अभी का प्राइस में अगर हम लोग कुछ खरीदते हैं तो नेक्स्ट जो एक्यूमुलेशन का लेवल होगा वो 425 रुपीज़ के आसपास होगा। ये एक अच्छा सपोर्ट लेवल है क्योंकि आप देख सकते हो इसी जगह पे 200 मूविंग एवरेज और इसी जगह पे हम लोग का सपोर्ट लाइन भी है और यही सेम जगह पे यहाँ पे डबल बॉटम भी बना है। इसके नीचे प्राइस जाएगा तो दोस्तों नेक्स्ट जो सपोर्ट लेवल आता है वो 352 रुपीज़ का आता है और उससे भी नीचे जाएगा तो 286 रुपीज़ में हम लोग फिर से इसका एवरेजिंग कर सकते हैं, मतलब इसमें एक एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको देना चाहता था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कीजिए ताकि मेरा आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर लाइव मार्केट में कोई गाइडेंस चाहिए या आपको कोई स्टॉक एनालिसिस मुझे रिक्वेस्ट करना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों इसके बाद भी आपको कोई क्वेश्चन है, आपको कोई क्वेरी है तो आप यहाँ पे इसी वीडियो में कमेंट करके भी मुझे पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब जितना जल्दी हो सके उसको देने का कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे और एक नया एडुकेशनल वीडियो के साथ।